पूर्ण शराबबंदी वाले बिहार में शराब का अवैध कारोबार करना सराय थाना अध्यक्ष को पड़ा महंगा। तत्कालीन थाना अध्यक्ष विदुर कुमार हुए बर्खास्त। आपको बताते चले कि पूरा मामला Vaishali जिले के सराय थाना का है, जहां बीते दिनों सराय थाना की पुलिस के द्वारा पकड़े गए शराब का विनष्टीकरण हुआ था, जिसमें से विनष्टीकरण के दौरान कुछ शराब की खेप को बचा लिया गया था और चुपके से उस शराब का अवैध कारोबार किया जा रहा था, जिसकी सूचना पटना मद्य निषेध विभाग की टीम को लग गई और पटना मद्य निषेध विभाग की टीम ने सराय थाने के अंदर छापेमारी कर एक पिकअप पर लोड भारी मात्रा में विदेशी शराब की खेप को जब्त किया था, जिसके बाद पूरे मामले में संज्ञान लेते हुए तिरहुत प्रक्षेत्र के आईजी पंकज सिन्हा ने बड़ी कार्रवाई की है और तत्कालीन थाना अध्यक्ष विदुर कुमार और उनके एक अन्य सहयोगी को सेवा से बर्खास्त कर दिया है। पूरे मामले को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तिरहुत रेंज के आईजी पंकज सिन्हा क्या कुछ कह रहे हैं, पहले आपको सुना देता है।
में 17/9/2023 को शराब का एक खेप जिसका विनष्टीकरण किया जाना था, उसमें पार्शियल रूप से, आंशिक रूप से उसका विनष्टीकरण किया गया और लगभग 945 लीटर शराब जो शेष था उसको रात्रि के अंधेरे में तत्कालीन थाना अध्यक्ष, उनके अधीन काम करने वाले एएसआई मुनेश्वर कुमार और सिपाही 410 सुरेश कुमार राम एक चार पहिया वाहन को थाना में लाकर मालखाना से उस शराब को अपने निहित स्वार्थ सिद्धि के लिए बेचने का प्रयास कर रहे थे। इसी बीच मद्य निषेध विभाग का जो इंटेलिजेंस विंग है उसने खबर किया कि इस प्रकार का एक कृत्य होने की जानकारी मिली है। इस आधार पर वैशाली जिला के सदर एसडीपीओ के द्वारा इस बात का सत्यापन के क्रम में थाना पहुंचा गया तो ये इस बात में सच्चाई मिली और एक फोर व्हीलर पर 828 लीटर शराब बेचने के नियत से रखा गया पाया गया। इस आरोप में उस समय के थाना अध्यक्ष अनी विदुर कुमार और स अनी मुनेश्वर कुमार और सिपाही 410 सुरेश कुमार को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया, न्यायिक हिरासत में भेजा गया और इस संबंध में सराय थाना कांड संख्या 237/23 संगत धाराओं में दर्ज कर उनके विरुद्ध अनुसंधान किया जा रहा है। इस आरोप में नियमानुसार विभागीय कार्रवाई संपन्न की गई। विभागीय कार्रवाई के क्रम में लगाए गए दोषों की, जो लगाए गए आरोप हैं विभागीय कार्रवाई में, उनकी पुष्टि हुई और तत्पश्चात तत्कालीन थाना अध्यक्ष विदुर कुमार, स अनी मुनेश्वर कुमार और सिपाही 410 सुरेश कुमार राम को सेवा से बर्खास्त किया गया है। जो दो पदाधिकारी हैं उनकी बर्खास्तगी विदुर कुमार और सहनी मुनेश्वर कुमार की बर्खास्तगी आईजी तिरहुत के स्तर से किया गया है और सिपाही 410 सुरेश कुमार की बर्खास्तगी एसपी Vaishali के द्वारा की गई है। इससे एक स्पष्ट मैसेज, एक मैसेज जा रहा है, एक मैसेज स्पष्ट है वैसे लोगों के लिए कि जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं उनके विरुद्ध ज़ीरो टॉलरेंस का सरकार का जो पॉलिसी है उसको क्रियान्वयन में लाया जाएगा और जो लोग ईमानदारी से और अपने दायित्वों का निर्वहन अच्छे ढंग से कर रहे हैं उन्हें पुरस्कृत भी किया जा रहा है।
तो जैसा कि आपने सुना कि पूरे मामले को लेकर तिरहुत प्रक्षेत्र के आईजी पंकज सिन्हा क्या कुछ कह रहे थे, वहीं आपको बता दें कि मामला बीते दिनों Vaishali जिले के सराय थाना का है, जहां की तत्कालीन थानाध्यक्ष विदु कुमार के द्वारा कुछ शराब की खेप पकड़ी गई थी, जिसका विनष्टीकरण कराया गया था। उसमें से कुछ शराब की खेप जो है उसको छुपा लिया गया था और चुपके से उस शराब का एक पिकअप पर लोड कर अवैध कारोबार किया जा रहा था, बाहर भेजा जा रहा था, जिसकी सूचना जो है पटना मद्य निषेध विभाग की टीम को लगी और पटना मद्य निषेध विभाग की टीम ने सराय थाना परिसर में छापेमारी करते हुए एक पिकअप पर लोड भारी मात्रा में अवैध विदेशी शराब की खेप को जब्त किया था, जिसके बाद कार्रवाई करते हुए तत्कालीन थाना अध्यक्ष विदुर कुमार को एक अन्य सहयोगी के साथ जेल भेज दिया गया था। अब वहीं पूरे मामले में कार्रवाई करते हुए तिरहुत प्रक्षेत्र के आईजी पंकज सिन्हा ने बड़ी कार्रवाई की है और तत्कालीन थाना अध्यक्ष सहित एक अन्य सहयोगी को सेवा से बर्खास्त कर दिया है। मुजफ्फरपुर से News4Nation के लिए मणिभूषण शर्मा की रिपोर्ट।